और एक बात बताइए कि आपका ये हाई डेंसिटी की तरफ रुझान क्यों है, इसकी वजह क्या है?
एक यहाँ रहेगा, एक यहाँ रहेगा और एक यहाँ रहेगा, मे बी तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है।
हाँ, अभी है।
ये जो 80-70% किसान जो पाँच से दस बीघे के बीच में है, अगर उसकी इनकम को डबल करना है तो डेफिनेटली हमारे को इस मॉडल पे जाना पड़ेगा। हार्वेस्टिंग तो चलो, हार्वेस्टिंग तो कुछ कोई ज़्यादा टफ नहीं है। हार्वेस्टिंग तो आप इस तरह से तोड़ के ये हार्वेस्ट हो गया प्लांट। देखिए आप इसका साइज देखिए कितना एक्स्ट्रा लार्ज हो गया। रूट स्टॉक का ये एक फ़ायदा है कि इसमें क्वालिटी जो है ना यूनिफॉर्म क्वालिटी आती है, इसमें कलर एक जैसा आएगा, साइज भी मोर ओवर लगभग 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 जो है एक जैसा ही होता है। और गवर्नमेंट को भी इस पर सोचना चाहिए कि वो यहीं पर इन रूट स्टॉक को तैयार करे। अगर हमने इम्पोर्ट ही करना है तब तो ये बहुत महंगा है, क्योंकि अगर फॉरेन के साथ कम्पीट करना है तो हमारे को क्वालिटी apple ही तैयार करना पड़ेगा, क्योंकि उनकी साइंस हमसे ज़्यादा डेवलप है। सेब जो है हिमाचल का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, हमारी आर्थिकी जो है इसी के साथ जुड़ी है और we are living in a welfare state और ये गवर्नमेंट की जिम्मेवारी बन जाती है कि किसानों के हितों की रक्षा की जाए।
महाराष्ट्र से सीधा आज हम आए हैं देवभूमि में। दोस्तों आज हम हिमाचल प्रदेश में शिमला के पास में कोटखाई के एरिया में हैं और सीधा apple farm में आए हैं। Apple Farming क्या होती है, कैसे होती है, हमारे भारत देश में क्या एक Apple Farming का सिनेरियो है, पूरा डिटेल में देखने वाले हैं। और उससे भी आगे एक स्टेज Apple Farming जो है हाई डेंसिटी कैसे हो रही है, जैसे हमारे महाराष्ट्र में जो है मैंगो की खेती जो है इजराइल टेक्निक से हाई डेंसिटी पे हो रही है, पास पास में प्लांट लगा के, उसी तरीके से कुछ apple में भी सिस्टम है, वो भी डिटेल में देखेंगे। ट्रेडिशनल, उसके बाद ये हाई डेंसिटी, उसके बाद मार्केटिंग, बहुत ही मज़ा आने वाला है आज के वीडियो में। तो सबसे पहले तो आज हमारे साथ जो फार्मर है उन सब उनका परिचय लेते हैं। तो सर आपके बारे में परिचय दे दीजिए।
मेरा नाम विशाल शांगटा है, मैं जिला शिमला के कोटखाई क्षेत्र का रहने वाला हूँ, गांव भवाना का। ये मेरा एक संक्षिप्त सा परिचय है।
जी। <laughs> तो पहले स्वागत है आपका हमारे Indian Farmer चैनल में।
बहुत बहुत धन्यवाद।
और ये बताइए कि हमारे भारत देश में जो है Apple Farming और ट्रेडिशनल ज़्यादा होती है या ये हाई डेंसिटी अभी आपने स्टार्ट की है, कैसे होती है और फार्मिंग वो कहाँ होती है?
सर्वप्रथम तो मैं आपका हमारी अपनी देवभूमि में पहुंचने पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। अतिथि देवो भव। और इससे पूर्व में कि आपने मुझसे एक प्रश्न करा कि भी भारत देश के अंदर कि ट्रेडिशनल फार्मिंग ज़्यादा होती है कि हाँ हाई डेंसिटी।
हम्म। हम्म।
मोर ओवर हमारे यहाँ जो है, हम लोग भी पहले agriculture बेस्ड लोग थे सारे।
हम्म।
ये उन्नीस सौ मतलब ये मान के चलिए प्रोफेशनल उन्नीस सौ पचास साठ के बाद ही शुरू हुआ यहाँ apple.
हम्म।
लेकिन सैमुअल स्टोक्स जी आए थे, अमेरिकन थे वो, और वो सबसे पहले यहाँ आए थे और वो सेब लेकर आए थे।
हम्म। जी।
इससे पूर्व में कुल्लू में अठारह सौ कुछ में जब ब्रिटिशर्स हमारे पे राज किया करते थे तो वहाँ एक मिस्टर कैप्टन थे कोई एक, उन्होंने ले आया था, लेकिन वो कमर्शियली उसको ग्रो नहीं कर पाए थे।
वाह।
लेकिन जो सैमुअल स्टोक्स जब यहाँ पर आए, अमेरिकन थे वो वो यहीं बसे रसे अपने कोटगढ़ क्षेत्र में।
ओके। हम्म।
And we salute Samuel Stokes जिन्होंने हमारे को agriculture से हॉर्टिकल्चर की तरफ लाया। और उसके बाद हमारे जो प्रथम जो मुख्यमंत्री थे, जब हम पहले तो हम महापंजाब के अंदर थे, फिर उसके बाद हिमाचल का गठन हुआ, उसके बाद जो हमारे प्रथम मुख्यमंत्री थे डॉक्टर वाई एस परमार, उन्होंने भी इसे हॉर्टिकल्चर स्टेट बनाया और उनके योगदान को भी नहीं भूला जा सकता।
हम्म। हम्म।
मैं यहाँ उनको भी सल्यूट करना चाहूँगा।
ग्रेट।
और उसके बाद मोर ओवर यहाँ पर ट्रेडिशनल खेती हुआ करती थी, जैसे आप देख रहे हैं ऊपर के ये पौधे हैं सारे, ये बड़े बड़े वो जो पौधे हैं, प्लांट है, ये जो हमारा मोर ओवर सीडलिंग पर होता था।
हाँ, काफ़ी बड़े बड़े प्लांट्स हैं।
सीडलिंग का मतलब हो गया जो बीजू जो पाल्टी हुआ करती थी।
इस apple के अंदर बीज होता है वो।
हाँ हाँ, बस उस बीज से डेफिनेटली उसको बोया जाता था, उससे पाल्टी एक आती है ऊपर को, उसके ऊपर फिर आप ग्राफ्ट करते हैं।
हम्म। हम्म।
मोर ओवर यहाँ पर जो वैरायटीज़ आई थी वो डिलीशियस एंड गोल्डन्स आई थी। डिलीशियस में रेड डिलीशियस था, रॉयल डिलीशियस था, सारा अमेरिका से आया हुआ है और हाँ सैमुअल स्टोक्स ने लाया।
पारंपरिक में।
उसके बाद यहाँ पर हंड्रेड परसेंट जो है लोगों ने जो apple बैट्स थी इसी फार्मिंग की तरफ गए हैं।
जी।
तो मोर ओवर यहाँ पर ट्रेडिशनल फार्मिंग अभी भी सबसे ज़्यादा होती है। जहाँ तक हाई डेंसिटी का सवाल है वो तो मात्र अभी एक प्रतिशत भी नहीं हुई होगी, मेरा ऐसा मानना है हिमाचल प्रदेश के अंदर।
अरे वाह। तो पारंपरिक जो हम खेती कर रहे हैं उसमें क्या सिस्टम रहता है कि सीधा खेत बनाया जाता है या सीधा लगाया जाता है?
मोर ओवर क्या आप देख रहे हो टेरेन हमारा किस तरह का, ये जो है पहाड़ी टेरेन होता है, इसमें सीढ़ी नुमा खेत होते हैं हमारे जनरली, ये नेचर ने हमको दे रखे हैं।
पूरा पहाड़ी है।
और इस तरह का जो सीधा जो खेत जहाँ आप यहाँ है, इस तरह के बहुत कम खेत होते हैं।
हम्म।
तो मोर ओवर जिस तरह की भी हमारे पास खेती है उसमें हम पहले तो इसमें हल चला करता था, अब जो है उसे जो है मैनुअली टिलर या मैनुअली खोद के जो है उसमें जो है पहले उसका गड्ढा किया जाता है ट्रेडिशनल फार्मिंग के लिए।
हम्म। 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 जी।
जो ट्रेडिशनल फार्मिंग का जो गैप हुआ करता था प्लांट टू प्लांट, वो पहले तो पच्चीस फुट का हुआ करता था, लेकिन अब लोग जो उसको दस बारह फुट में कर रहे हैं, है ना।
हम्म हम्म।
प्लांट टू प्लांट ये है, रो टू रो भी मोर ओवर ये दस बारह ही, अदरवाइज पच्चीस बाई पच्चीस में पहले लगता था, तो एक बीघे में बड़ी मुश्किल से जो है बीस पौधा लगता था।
हम्म। बस।
अब अगर आप, हाँ, अगर आप इस खेती की बात करें तो ये एक बीघे में ढाई सौ से तीन सौ पौधा लगता है। तो वो इस तरह से करते थे और वो उसका क्या कि जेस्टेशन पीरियड उसका लंबा था।
हम्म।
मान के चलो आज आपने प्लांट को लगाया, इस विंटर्स के अंदर ही लगता है मोर ओवर जनवरी फरवरी में, तो वो जो है आने वाले दस साल तक पहले वेट करना पड़ता था।
हाँ हाँ। हाँ।
अब थोड़ी नई टेक्निक्स आ गई है, थोड़ी प्रोनिंग टेक्निक्स है, प्रोनिंग से काफ़ी हद तक लड़के यूट्यूब में सीख रहे हैं, तो उससे छठे सातवें साल जो है हम इसमें क्रॉप ले लेते हैं ट्रेडिशनल फार्मिंग में।
हाँ हाँ। जी। हम्म। अच्छा।
But whereas the high density plantation is concern, तो इसमें जो है मोर ओवर सेकंड और थर्ड ईयर में ही हम क्रॉप लेना शुरू कर लेते हैं।
okay. हम्म।
और डेफिनेटली ये जो है आने वाले टाइम में मुझे ऐसा लगता है कि ये फ्यूचर हो सकता है, ऐसा मेरा मानना है।
दोस्तों वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग हो रहा है और लाइक ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो को, क्योंकि काफ़ी इन्फॉर्मेशन अभी हम लेने वाले हैं।
और एक बात बताइए कि आपका ये हाई डेंसिटी की तरफ रुझान क्यों है, इसकी वजह क्या है ट्रेडिशनल से यहाँ इस तरफ?
मोर ओवर क्या है कि हमारे कुछ यहाँ पर प्रोग्रेसिव ऑर्गेनाइजेशंस बनी हैं फार्मर्स की।
हाँ।
मोर ओवर हिमाचल का ये प्लस है कि यहाँ पर हमारी लिटरेसी रेट जो है नियर अबाउट 97 98 परसेंट के आसपास है।
हाँ।
आ, हो सकता है अगर नया अगर सर्वे आए तो हो सकता है हंड्रेड परसेंट भी चला जाए।
हम्म।
तो यहाँ पर जो भी किसान है वो काफ़ी टच है आज की नई टेक्निक से, चाहे आप उसमें इंटरनेट ले लो, चाहे आप आपका यूट्यूब ले लो, चाहे आप उसकी फॉरेस्ट्री की अगर उसने पढ़ाई भी नहीं कर रखी है, बीएससी वगैरह वो हॉर्टिकल्चर agriculture नहीं है, उसके बावजूद भी वो पढ़ रहा है, जान रहा है कि हमको कैसे जो है खेती जो है साइंटिफिक तरीके से करनी है।
जी। हम्म। हाँ, ये बात तो है। हाँ।
और सेकेंडली जो है अब यूट्यूब के माध्यम से भी, जैसे मैंने आ, अपने डॉक्टर सैमुअल हैं, अपने Robinson, sorry not Samuel, Robinson है, टेरिस रॉबिन्सन, अमेरिकन साइंटिस्ट है, बहुत बड़े साइंटिस्ट है, उनको हम फॉलो करते रहते हैं डेफिनेटली।
हम्म। hmm. हम्म।
उन्होंने ये टॉल स्पिंडल मेथड कहते हैं आप इसको जो है टॉल स्पिंडल, हाँ it is known as a tall spindle है ना।
टॉल स्पिंडल। अच्छा।
इसको जो है इस तरह से नीचे झुकाया जाता है और इसमें स्पर फिर तैयार हो जाता है इस तरह से, ये जो बांधा गया है ना इसको प्लांट को, इसीलिए इसको नीचे गया है।
अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
आप देखें इसमें ये जो स्पर्स आ चुके हैं सारे, ये these are the spurs, हाँ ये इसी में फूल आएगा नेक्स्ट टाइम के लिए और इसमें फ्रूट लगेगा।
हाँ, ये शॉर्ट्स निकले हैं।
अगर हाँ ये स्प्राउट होगा, यहाँ फूल आएगा, ये हाँ ये फूल आएगा, ये भी फूल है, ये भी फूल है।
ये, ये स्प्राउटिंग हुआ है। अच्छा, यहाँ फूल आएगा।
फिर आगे हम मोर ओवर हम इसको चार या पाँच ही रखेंगे, फिर इसको थिन कर देंगे, अदरवाइज इसमें पाँच पाँच दस पाँच पंद्रह पाँच बीस दाना लग जाएगा।
एक ब्रांच में कितना फल पकड़ेंगे इसमें?
बट लेकिन इसमें हम चार या पाँच रखेंगे, क्योंकि एक डाया होता है उसको हम चेक करेंगे, क्योंकि आपका जितना सिंगल सिंगल फ्रूट मतलब चार से पाँच इंच में रखेंगे। जैसे माना आपका ये फ्रूट है, एक यहाँ रहेगा, एक यहाँ रहेगा और एक यहाँ रहेगा, मे बी तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है, बस इसी हाँ हाँ इसी तरह से तब इसमें साइज़ आएगा, अदरवाइज साइज़ नहीं आएगा।
हाँ। हाँ, अभी है उस साइड में मैंने देखे।
तो ये सारा यूट्यूब का ही कमाल है मोर ओवर।
अच्छा।
और अब जो है ऐसा नहीं है, हमारे नॉन यूनिवर्सिटी के साइंटिस्टों ने भी प्रयास किया था इसको जो है इंट्रोड्यूस करने के लिए। तो
एक चीज़ ये मैंने देखा कि आपने मतलब ये हाई डेंसिटी इस्तेमाल करते समय आपने स्प्रेइंग मशीन हुआ, वो ट्रैप हुआ, ये सारे चीज़ों को आप काफ़ी अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं।
हाँ बिल्कुल जी जी, एक्चुअली ट्रैप से क्या है कि जो बीटल्स आते हैं उससे जो है हमारा ग्रब तैयार होता है और रूट बोरर तैयार होता है, तो इसीलिए बीटल जो वहाँ अट्रैक्ट होकर ट्रैप हो जाता है और सेकेंडली जो है आ, वो जो है फिर वहाँ मर जाता है।
हम्म। हम्म।
तो इसीलिए ये जो ट्रैपिंग है, ये सारा कुछ है, ये हाईटेक तो करना ही पड़ेगा। हमारे पास ऐसी पोजीशन तो है नहीं कि हम फ़ॉरन की तरह ट्रैक्टर इसमें चलाएं, अदरवाइज फ़ॉरन में क्या होता है कि इसी में ट्रैक्टर चलता है, ट्रैक्टर से वो सारा काम करते हैं।
हम्म, हम्म। हाँ, हाँ, हाँ।
तो ये टेरेन हमारा ज़रा पहाड़ी है।
जी, जी, जी। पहाड़ी काफ़ी है, हम लोग तो एकदम ऊंचाई पे यहाँ पे दिक्कत होती है ट्रैक्टर वैक्टर लाने में।
हम्म, हम्म, हाँ हाँ मुश्किल हो जाता है, तो इसीलिए ज़रा थोड़ा सा ये बाकी आपका नीचे का ये ट्रेडिशनल्स है जो
दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये ट्रेडिशनल प्लांट्स हैं, ऐसे होते हैं पहाड़ी में, इसमें ज़्यादा मेंटेनेंस नहीं देखना पड़ता है।
हाँ इसमें ज़्यादा मेंटेनेंस नहीं करना पड़ता है। जो अभी तक का जो हमारा एक्सपीरियंस है उससे लगता है कि डेफिनेटली किसान अगर इसको करता है तो उसकी जो आय है वो दुगनी होने के आसार हैं।
जी।
और ऐसा नहीं है कि हमारे साइंटिस्ट भी इसमें काम कर रहे हैं, हमारी नॉन यूनिवर्सिटी है, वहाँ गवर्नमेंट ने भी एफर्ट किए, चाहे गवर्नमेंट ए की, बी की, सी की, जिस मर्जी की रही है, प्रयास किया है, पर लेकिन उस लेवल पे प्रयास नहीं हो पाया है जिस लेवल पे होना चाहिए था।
हम्म।
लेकिन ये जो आपका रूट स्टॉक है, ये साइंटिस्टों ने पहले भी लाया है, हमारी पहली सरकारें थी उन्होंने भी यहाँ पहुँचाया है। ऐसा नहीं है गवर्नमेंट भी मदद करने की प्रयास कर रही है, पर लेकिन उस लेवल पे प्रयास नहीं हो पा रहा जिस लेवल पे होना चाहिए था, क्योंकि ये बड़े रेडिकल चेंजेस लाने वाली है ये खेती आने वाले टाइम में।
जी।
एक जो छोटा फार्मर है, क्योंकि मोर ओवर हमारे यहाँ जो है छोटी जोत के आकार का किसान है जिसके पास पाँच से दस बीघा एवरेजन ज़मीन है। बहुत बड़ा किसान तो बहुत रेयर है, बट लेकिन ये जो एटी सेवेंटी परसेंट किसान जो पाँच से दस बीघे के बीच में है, अगर उसकी इनकम को डबल करना है तो डेफिनेटली हमारे को इस मॉडल पर जाना पड़ेगा और गवर्नमेंट की असिस्टेंस के बगैर नहीं जा पाएंगे।
तो ये पहाड़ी के नीचे ट्रेडिशनल पारंपरिक तो हो ही रही है, पूरे हिमाचल में हो रही है। थोड़ा सा ये डिटेल बताइए A to Z as compare to traditional.
Traditional निश्चित तौर पे जो ट्रेडिशनल खेती थी वो तो बड़े समय से हर किसान कर रहा है। ट्रेडिशनल में यह कि एबसेंटी जो फार्मर है वो भी कर सकता है। जैसे माना कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉई है या कोई किसी का दूसरा कारोबार है तो वो जाके कहीं शिमला रह रहा है या आपके महाराष्ट्र, बॉम्बे, दिल्ली किसी भी मेट्रो के अंदर काम कर रहा है, सेब सीजन में आ जाता है, छोटा मोटा वो अपने घर पे किसी को रख लेता है।
हम्म। हम्म।
तो ट्रेडिशनल फार्मिंग में है कि उसमें प्रेजेंस ज़्यादा देनी नहीं पड़ती है, लेकिन इस फार्मिंग में प्रेजेंस आपकी मोर ओवर तीन सौ पैंसठ दिनों में कम से कम तीन सौ चालीस पचास दिन देनी ही पड़ेगी।
हम्म। ओ।
हाँ, तो ये एक प्रकार की नर्सिंग टाइप है। इसमें एक बहुत आ, आ, जो ज़रूरी है वो ज़रूरी है कि हमको जो है पानी का अरेंज करना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए वाटर हार्वेस्ट करें या चेक डैम लगें या रिजर्वेयर बने, गवर्नमेंट जो है उस लेवल पे जो है लिफ्ट वाटर सप्लाई स्कीम्स चलाए, इरिगेशन के लिए।
पानी का सोर्स अच्छा होना चाहिए,
पानी आपको एटलीस्ट क्या है कि इसकी शैलो रूट्स होती हैं, इसकी जड़ें, हाँ
क्योंकि हमने ये ड्रिप इरिगेशन का आपने इस्तेमाल किया इसमें।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, और इसमें शैलो रूट्स होती है, रूट्स ऊपर ही होती है, तो इसलिए इसको वाटर की रिक्वायरमेंट रहती है, खासतौर पे पीक समर में। जैसे अब कई बार तो बरसात बड़ी अच्छी हो जाती है, बारिशें हो जाती है, तो इस साल हमने जुलाई के बाद इसमें कोई ड्रिप नहीं करा, कोई ज़रूरत पड़ी नहीं, क्योंकि बीच बीच में बारिशें आ रही थी। बट लेकिन अगर कभी ऐसा समय आ गया कि आपका बारिशें नहीं है तो उसके लिए आपके पास स्टोरेज होने चाहिए और रेन हार्वेस्ट हुआ होना चाहिए, यहाँ कहीं ना कहीं से आपके पास इरीगेशन के लिए स्कीम होनी चाहिए, तभी इस खेती के लिए जाएँ, अन्यथा इस खेती में जाना बेवकूफ़ी होगी, तो अदरवाइज फिर ट्रेडिशनल खेती ही ज़्यादा बेटर है।
हाँ।
इसके लिए हमारे को वाटर का अरेंजमेंट सबसे पहले है।
जी।
हाँ, जब हमारे पास पानी होगा तो तब डेफिनेटली हम इस खेती में सक्सेस हो सकते हैं।
उसके बाद सेकंड चीज़ हमें क्या ज़रूरी है इसमें?
इसमें जो है सेकेंडली बाकी इतना कोई खास ज़्यादा आवश्यकता नहीं है। ट्रेलिस जो है थोड़ा महंगा पड़ता है, और सेकेंडली जो है ये ट्रेलिस क्या है कि मोर ओवर इसकी जो है ना शैलो रूट्स होती है, इसकी रूट अगर आप थोड़ा हिलाएंगे तो पौधा हिल जाता है।
ये क्या सिस्टम होता है थोड़ा बताइए।
जब इसमें यील्ड आता है, जब इसमें फ्रूटिंग होती है तो फ्रूटिंग के दौरान इसमें वेट पड़ता है तो ये इधर इधर टिल्ट होगा।
काफ़ी वज़न होता है। हाँ, ये apple काफ़ी वेटेड है लगभग।
हाँ हाँ, वेटेड होता है। सेकेंडली क्या होता है, तूफान आएगा तो गिर जाएगा, तो इसीलिए ये जो स्पोर्ट्स दे रखी है इसमें स्पोर्ट्स सिस्टम, ये वायर्स है, हाई टेंसाइल वायर्स है, और ये जो है ट्रेलिस सिस्टम होता है, और इसका जो वेट जो है फिर बंट जाता है इसमें, ये जो खंभा है इस तरह से ये बंट जाएगा वेट, तो ये अगर तूफान आता है तो हिलेगा नहीं, जाएगा नहीं, टूटेगा नहीं।
वो हाँ।
और जो ट्रेलिस है ये थोड़ा महंगा पड़ता है। अब इस क्योंकि हमारे यहाँ इंडिया के अंदर अभी इसकी मैन्युफैक्चरिंग हो नहीं रही, ये जो आपका पोल है ये सारा इटली से इंपोर्ट किया हुआ है, लेकिन आप यहाँ पर लोहे में भी कर सकते हो या गैल्वनाइज्ड जो हमारी पाइप्स आती है, चैनल्स आते हैं, उस पर भी जा सकते हो।
हम्म। हाँ हाँ हाँ।
तो इसमें दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है, विदाउट एनी ट्रेलिस और विदाउट एनी इरीगेशन आपको ये खेती करना बहुत टफ हो जाएगा।
हम्म। तो ये हाई डेंसिटी में आप ये प्लांट कहाँ से लाते हैं, इसका प्लांटेशन कैसे करते हैं, उसके बाद पानी किस स्टेज में देते हैं, खाद किस स्टेज देते हैं, इसका पूरा साइकिल स्टार्ट से एंड मुझे बताइएगा एज कंपेयर ट्रेडिशनल।
ट्रेडिशनल्स ऐसा है कि मोर ओवर अभी प्लांट्स जो है हमारा इंपोर्ट ही होता है बाहर से।
हम्म
कुछ प्राइवेट इंपोर्टर्स हैं जिनके थ्रू ये इंपोर्ट होता है।
हम्म
सब लोग इटली से ही इंपोर्ट करते हैं, अमेरिका अमरीका वाले शायद देते नहीं हैं।
हम्म हम्म
तो ये इटली से इंपोर्ट किया था, ये सात सौ रुपये का प्लांट आया है इस साल, उससे पहले साल ये साढ़े छः सौ का था। तो क्या होता कि पहले हम लोग इसमें क्यारी तैयार कर लेते हैं, जैसे और खेती के लिए क्यारी तैयार की जा सकती है, जो हाँ बेड बन गया है।
अच्छा। बेड बना लिया। हाँ।
बेड बनने के बाद क्या है कि हम इसमें जो है आपका वर्मी कंपोस्ट हो गया, जो मेरा मानना ऐसा कि बहुत इंपॉर्टेंट है वर्मी कंपोस्ट उसमें डालना, क्योंकि जो हमारा लोकल मैन्योर होता है जिसे कौडंग कह सकते हैं, गोबर हो गया, वो डालना बहुत ज़रूरी है।
अच्छा। हाँ हाँ।
जहाँ पर चिकनी मिट्टी होती है वहाँ पर इसकी जड़ें आगे जाती नहीं है, तो इसीलिए उस क्ले सॉइल को थोड़ा सा आ, जो है दोमट बनाने के लिए इसमें रेत भी यूज़ की जा सकती है।
मिट्टी का पीएच क्या रहता है?
हाँ पीएच मोर ओवर मैंने करवाया नहीं है अभी तक, इसका मुझे आइडिया नहीं है।
हम्म क्या रहना चाहिए apple farming के लिए?
वैसे मेरे ख्याल से यहाँ पर पाँच से छः के बीच में पीएच अच्छा माना जाता है। से, से जितनी दोमट मिट्टी रहे वो ज़्यादा बेटर है, खासतौर पे रूट स्टॉक के लिए।
और मिट्टी कैसी रहनी चाहिए?
तो इसीलिए इसमें हम रेत भी डालते हैं।
अच्छा।
रेत डालने के बाद जो है फिर इसको प्लांट कर देते हैं इन द मंथ ऑफ, जैसे जैसे वहाँ से आता है। कई बारी तो ये अप्रैल मई में भी आता है, वैसे उस समय है नहीं है लगाने का, पर फिर भी लग जाता है और चल जाता है।
ओके।
कई बारी जल्दी आ जाता है, फेब वगैरह में आ जाता है, फेब मार्च में इसको लगा देते हैं। और ड्रिप इरीगेशन का इतना ज़्यादा रिक्वायरमेंट होता नहीं है उस समय, क्योंकि बारिशें हो रही होती है फरवरी और मार्च में, तो उसको हम चेक करते हैं कि मोर ओवर लोकल उससे।
पानी कितने बार देते हैं ये ड्रिप इरिगेशन से? हम्म जी। हाँ।
अभी तो अगली बार हम इसमें वेदर स्टेशन भी लगाने वाले हैं, ठीक है।
हाँ। अच्छा।
नेक्स्ट टाइम वो हमारे को बता देगा कि इसको रिक्वायर्ड है कि नहीं है।
हाँ वेदर स्टेशन बेहतर है, मेरे खेत में भी लगा है।
हाँ हाँ डेफिनेटली, हाँ डेफिनेटली फसल वालों का या किसी और का लगा देंगे।
हाँ।
अदरवाइज़ क्या कि हम इसको किस तरह से चेक करते हैं, जैसे मान के चलो हमने इसका एक लड्डू बना दिया, तो ये हमारे पास ये लड्डू बन रहा है, और अगर हम इसको ऐसा करेंगे तो ये टूट भी रहा है, तो it means this is sufficient, ये इसमें अब कोई पानी देने की अभी आवश्यकता नहीं है।
जी। जी। मॉइस्चर एकदम बेस्ट है ये।
हाँ बेस्ट मॉइस्चर ये है।
गुड।
अच्छा, अगर मान के चलो हमने लड्डू बना दिया और लड्डू टूट ही नहीं रहा है, तो समझ लो ज़्यादा मॉइस्चर है।
कीचड़ हो गया।
अच्छा, अगर मान के चलो हम लड्डू बना रहे हो, लड्डू बन ही रहा, मिट्टी नीचे गिर रही है, तो आपको रिक्वायरमेंट है पानी की। ये तो लेमैन वाला काम हो गया।
हाँ।
बाकी वेदर स्टेशन से जो लगेगा पता, वो तो दिखती बात है, दैट इज़ अ साइंटिफिक, वो हाँ वो जड़ों से बता देगा सेंसर से हमारे को कितनी ज़रूरत है।
जड़ों में पता चल जाएगा हमें।
तो इस तरह से इसको लगाया जाता है। और फिर इसका मेन जो रहता है, इसका ट्रेनिंग का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहता है, training and Pruning.
training, pruning।
Pruning तो चलो जो हमारे अपशूट्स आते हैं, जैसे मैंने अभी भी कैंची के साथ, हाँ कैंची से जैसे मैं अभी आपको आ, थोड़ा कहीं अगले उस पर बताता हूँ जहाँ पर ये अपशूट्स आए हैं थोड़े से।
कैंची से ही बता दीजिए। हाँ आगे प्लांट है।
तो
इस साइड में है।
इसका जो है मेन है ट्रेनिंग का। ट्रेनिंग का क्या है कि जिस तरह से ये हमारा जैसे यहाँ से आया, पहले हमने इसको जो है आपका टूथपिक यहाँ लगा, ये देखा आपने लगा हुआ था ये टूथपिक दिखा आपको, जैसे ये छोटी सी ब्रांच यहाँ से बाहर स्प्राउट हुई और इसमें जो है जैसे ही वो हार्डली दो तीन इंच का हुआ, चार इंच का, तो इसमें हम टूथपिक लगा देते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा टू ऊपर नहीं आने देते आप इसको?
टूथपिक नहीं ऊपर अगर वो आपका एप्टिकल डोमिनेंस तोड़नी है ना इसकी, नहीं तो ये ऊपर भाग जाएगा, फिर तो बहुत बड़ा बन जाएगा।
हाँ।
इसको जो हमने अगर जल्दी यील्ड लेनी है तो हमको इसको क्या है, इसका क्रॉच एंगल इसका तोड़ना है।
नीचे करना है इसको।
हाँ ये देखो इस तरह से करा है। फिर इसके बाद जो है हम इसको बाइंडिंग वायर से या रस्सी से किसी भी चीज़ से आप इसको बिलो हॉरिजेंटल लाओगे, जितना बिलो हॉरिजेंटल रखोगे या हॉरिजेंटल रखोगे उतना जो है हमारा लीडर ऊपर की तरफ जाएगा।
नीचे।
और सेकेंडली क्या कि स्पर फॉर्मेशन होगी, जैसे ये जो स्पर है ये फॉर्म हो गए हुए हैं, और इवन देन जैसे ये ऊपर को निकल गया था आ, मतलब जिसमें फूल आएगा बीमा आएगा इसमें फल आएगा इसमें आएगा ये सारे ये इसमें जो है फल आएँगे जैसे यहाँ लगा हुआ ये ये सारा फल आएगा ये सारा फल आएगा इसमें ये वाला।
स्पर फॉर्मेशन मतलब? ओ ये इसमें से आएगा। हाँ ये apple बहुत ही बढ़िया लगा है।
इवन देन इसमें भी बीच में आंखें अब स्प्राउट करेगी धीरे धीरे आगे तो इसमें भी फल आएगा। तो इसको इस तरह से बेंड करना पड़ता है। ये तो हो गया इसका बेंडिंग जो अपरूट्स जो जा रही है जैसे ये जा रहा है जैसे इसको हमने इस तरह से करना था इसको समय नहीं हमारे पास यहाँ टूथपिक ना तो इसने काम कर दिया तो उसके बाद इसको बांधना पड़ता है।
हाँ।
जो ये वाली जगह इसको थोड़ा सा क्लिक कर देते ताकि जो है ये पीछे की आंखें स्प्राउट करे। सेकेंडली क्या होता है कि हाँ हाँ जितना पीछे यहाँ मेन ट्रंक में फ्रूट आएगा ना जी जितना पीछे जाएगा ट्रंक के आसपास तो सप्लाई ज़्यादा अच्छी होती है तो वो ज़्यादा क्वालिटी apple बनता है।
ओ रोक देना आगे से। हम्म। हाँ हाँ।
आपने देखा ही होगा देखो इसका साइज़ देखो ट्रंक के साथ है तो हार्वेस्टिंग तो चलो हार्वेस्टिंग तो कुछ कोई ज़्यादा टफ नहीं है हार्वेस्टिंग तो आप इस तरह से तोड़ के ये हार्वेस्ट हो गया प्लांट।
हाँ ये तो ये हार्वेस्टिंग कैसे करते हैं ये भी दिखा दिए।
अब देखिए आप इसका साइज़ देखिए कितना एक्स्ट्रा लार्ज हो गया क्योंकि ये मेन मेन ट्रंक के साथ लगा हुआ आपका।
तीन सौ ग्राम तो होगा और ज़्यादा ही होगा।
हाँ नियर अबाउट हाँ थ्री हंड्रेड तो है थ्री हंड्रेड है थ्री हंड्रेड फिफ्टी भी हो सकता है।
काफ़ी ये क्वालिटी भी अच्छी है कलर कलर भी इसका बढ़िया है और भी इधर ही ऊपर लगे हैं।
हाँ।
तो ये हार्वेस्टिंग हो गया है हमारे ऑर्चर्ड का।
हम्म, ये देखिए। हाँ मोर ओवर हार्वेस्ट हो गया तो हमने ऐसे ही रखा था मैं कहा देखते हैं कब तक चलता है। आप देख ही रहे हैं ये सारे ना।
आर एन डी करना चाहिए हर एक चीज़ का।
हाँ हाँ कि इसका थोड़ा सा एक्सपीरियंस देख रहे हैं हम कि कितने समय तक ये रहता है। इसका क्या शुगर लेवल रहता है इसमें स्टार्च कितना बनता है कितना क्या स्टोरेज क्वालिटी लायक है कि नहीं है क्योंकि हमारी लोअर एलिवेशन है यहाँ पर स्टोर की क्वालिटी रहती नहीं है मोर ओवर।
ओ
तो हम इसको ट्रायल पे डालेंगे इस बार इसका थोड़ा टेस्ट कराएंगे यहाँ से ये स्टोर में भेज के कि क्या ये स्टोर क्वालिटी की लायक है कि नहीं है।
ओ।
तो ये है मेन इसका ना जी।
और अभी ये ऑर्चर्ड को कितने साल हुए?
ये तो मोर ओवर 19 में परे वाला ब्लॉक लगा था जहाँ हम पहले थे 20 में ये वाला ब्लॉक लगा है ये सारा 20 का ब्लॉक है।
हाँ हाँ। और टोटल प्लांट कितने हैं यहाँ पे?
टोटल ये हमारे पास नियर अबाउट 1500 के आसपास है।
ठीक है फिफ्टीन हंड्रेड में हमने स्टेप बाय स्टेप लगाए और अभी हमारा हार्वेस्टिंग हो गया इसके बाद हमें खाद क्या देना पड़ेगी इसमें डिसीज़ क्या आते हैं?
हाँ जी। हम्म, जी। हाँ मोर ओवर इसमें क्या है कि जैसे हार्वेस्टिंग के बाद पोस्ट हार्वेस्टिंग के लिए क्या है कि इसमें एनपीके जो रिक्वायर्ड है हम यारा का यूज़ करते हैं यहाँ पर।
हम्म हम्म
अब आईसीएल का भी आ गया है बहुत सारा तो इसमें एनपीके हमने 200 250 ग्राम एनपीके दिया है और 100 ग्राम के आसपास नाइट्रोबोर दिया है।
हम्म
तो वो क्या करेगा कि थोड़ा बहुत जो इस हमारा पोस्ट हार्वेस्ट जो मैनेजमेंट है उससे क्या है कि वो अपने पास ये प्लांट स्टोर करके रखेगा उसको।
हम्म।
जब उसको मार्च में जब ये बाहर निकलेगा डोरमेंसी के बाद जब पहले तो डोरमेंसी में चला जाएगा अब इसके बाद हाँ पत्ते पूरे झड़ जाएंगे डोरमेट हो जाएगा और प्लांट अपने ट्रंक में रखेगा जो कुछ उसको चाहिए।
फूल पत्ते पूरे झड़ जाएंगे। हाँ।
तो फिर उस समय क्या है कि वो इसको दे देता है।
कौन से महीने में फूटेगा वो?
ये मोर ओवर 25 मार्च के बाद और 10 अप्रैल के बीच में इसमें फ्लावर आ जाता है।
फ्लावर दस अप्रैल तक आ जाता है
हाँ 10 अप्रैल तक आ जाएगा 10 अप्रैल तक तो सेटिंग भी हो जाता है मतलब 25 मार्च से शुरू हो जाता है और एक दो अप्रैल तक जो है फुल ब्लूम पे होता है।
और उसके बाद सितंबर में हार्वेस्टिंग में आता है।
और सितंबर में नहीं हमारे यहाँ तो वो जुलाई 25 तक हार्वेस्ट में आ जाता है, ये तो हमने रोक के रखा था अभी तक देखने के लिए कि सितंबर तक चलता है।
अच्छा ये मतलब इतना अर्ली आ गया तो आपका मार्केट तो मज़ा ही है।
हाँ डेफिनेटली हमारा इस साल भी एक सौ पचानवे रुपये किलो तक जो है अच्छा सेब जो ये वाला सेब था बेस्ट क्वालिटी का। मोर ओवर इसमें रूट स्टॉक का ये एक फ़ायदा है कि इसमें क्वालिटी जो है ना यूनिफॉर्म क्वालिटी आती है, इसमें कलर एक जैसा आएगा, साइज़ भी मोर ओवर लगभग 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 जो है एक जैसा ही होता है। और
और डिसीज़ आपके जब फ्लावरिंग स्टेज होता है उस दरमियान अगर कुछ आ गए तो फ्लावर ड्रॉप हो जाते हैं।
हाँ डेफिनेटली उस समय क्या होता है, एक तो थ्रिप्स का अटैक होता है।
हाँ।
सेकेंडली क्या है कि जब हमारा शुरुआत स्टेज पे जब हमारी पहले सिल्वर टिप आती है, फिर आपकी ग्रीन टिप आती है, ग्रीन टिप में हम जो है यहाँ पर मोर ओवर समर ऑयल जो होता है, ट्री स्प्रे ऑयल होता है, वो किया जाता है।
हम्म। हम्म।
उससे हमारा जो खासतौर पर जो सेंजो स्केल है और माइट है उसको रोकने में मदद करता है।
हम्म।
उसके बाद जो है जब आपका टाइट क्लस्टर स्टेज में आता है तो हम थोड़े बहुत माइक्रो न्यूट्रिएंट्स इसको स्प्रे करते हैं।
क्या मतलब ये जो डिसीज़ की दिक्कत है, ये जो दिक्कतें आ रही है, क्या ट्रेडिशनल में आती है?
ये ट्रेडिशनल में भी आती है, इसमें भी आएगी। इसमें कहते हैं कि थोड़ा बहुत ये एफिड प्रूफ है, उल एफिड नहीं आता है, कॉलर रॉट रूट रॉट के प्रोन नहीं है ये, क्या नाम आपका रूट स्टॉक, ये हाँ ट्रेडिशनल में वो आता है।
ओ, और ट्रेडिशनल में वो आता है।
और सेकेंडली डिजीजेज तो दोनों में बराबर रहती है, ऐसा नहीं है कि एक ही प्लस है इसमें कि भी ये शैलो रूट्स होने की वजह से इसमें ज़्यादा जल्दी रूट रॉट कॉलर रॉट, हाँ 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 वो इमीडिएट उसका इफेक्ट आपके फ्रूट पे, हाँ डेफिनेटली डेफिनेटली डेफिनेटली।
न्यूट्रिशन हम दे, जो दे रहे वो भी अपटेक फास्ट हो जाते हैं और फ्रूट क्वालिटी भी अच्छा आता है। तो ये फ़ायदा होता है हमें ये करने से। और टोटल हमारा जो ये प्लॉट है अभी इसमें कितना आपने हार्वेस्टिंग किया इस साल?
ये हमारा इसमें तो हमने क्रॉप बिल्कुल जैसे आप देख ही रहे हैं, एक एक दो दो दाना ही था इन पौधों में तो, ठीक है ना।
हम्म।
इसमें तो हमने नहीं लिया था बीस वाले में, जो उन्नीस वाला जो हमने लगाया था दो हज़ार उन्नीस में जो आप आगे थे, उसमें हमने मैक्सिमम यील्ड लिया था।
अच्छा। हाँ।
तो हमारे पास यहाँ पे वन नाइनटीन वन बॉक्सेज हुए थे, नियर अबाउट टू हंड्रेड बॉक्सेज मान के चलो, तो वो एवरेजन बारह से पंद्रह किलो के बॉक्से थे वो, मतलब एक सौ इक्यानवे बक्सा निकला था।
हाँ। हम्म हम्म। हम्म।
तो नेक्स्ट में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं more over eight hundred to one thousand minimum.
Tonnage में कितना होगा लगभग?
नहीं, इसमें ये मान के चलिए कि हमारा वो एवरेजन बारह तेरह किलो का बक्सा आ जाता है।
हम्म।
तो अगर हज़ार होता है तो मान के चलो एक टन से ऊपर ऊपर माल, सवा टन के आसपास माल, तो वो इसमें आ जाएगा।
हाँ हाँ। तो आपका पर प्लांट तीन चार साल बाद ये जो पूरा प्लांट बन जाएगा, तैयार हो जाएगा, तो क्या टारगेट है इसका हार्वेस्टिंग करने का, इस क्वालिटी का?
ये मोर ओवर क्या है कि अब हमारे पास नेक्स्ट में इसमें जो है इसका एक इकोनॉमिक्स सीधा सा है, first leaf, second leaf, third leaf.
हम्म।
जिस साल आप उसको प्लांट करते हैं उसको बोलते हैं फर्स्ट लीफ।
अच्छा।
फर्स्ट लीफ में कोई भी फ्रूट नहीं लेना है।
नहीं लेना है।
चलो आपने ले लिया एक आधा वैरायटी देखने के लिए कि भी कैसी वैरायटी अच्छी है नहीं है, अदरवाइज कोई फ्रूट नहीं लेना।
हम्म।
सेकंड लीफ में क्या है कि ट्वेंटी फ्रूट्स, और थर्ड लीफ में जो है आपका फोर्टी फ्रूट, एंड फोर्थ में एटी, एंड फिफ्थ में हंड्रेड एंड हंड्रेड प्लस।
हम्म।
तो मोर ओवर इसमें सौ और एक सौ पाँच, एक सौ बीस दाने से ऊपर आएगा नहीं, क्योंकि आपकी कैनोपी जो है ना बारह तेरह फुट ही जाएगी।
बराबर। अच्छा।
तो एवरेजन जो हमारे को लगता है एक प्लांट से बीस से बाईस और पच्चीस किलो के बीच में, मैक्सिमम पच्चीस जाएगा, लेकिन ट्वेंटी जो हमारा टारगेट है, हमारा एवरेजन ट्वेंटी टारगेट है।
हम्म। आपका प्लान है इसका 20 किलो पर प्लांट निकलना चाहिए, यानी कि आपके 1500 प्लांट है तो यहाँ पे लगभग 30 टन के आसपास टारगेट है।
हाँ हाँ,
ट्रेडिशनल में पर प्लांट कितना यील्ड आता है?
ट्रेडिशनल का जो हमारा पर प्लांट जो है ना, वो बड़ा प्लांट होता है ना, उसमें तो हमारे पास जो है पाँच से सात पेटी दस पेटी भी आ जाती है।
हम्म।
पेटी का मतलब हो गया आपका एवरेजन बीस बाईस किलो का पेटी हो गया, तो मान के चलो आप उसी हिसाब से आप उसको कैलकुलेट कर सकते हैं।
चलिए अस्सी किलो तक।
हाँ, लेकिन वो उसका गैप बहुत होता है ना, उसको आपको लगाना पड़ेगा, एक ही यहाँ लगा तो एक वो दस पंद्रह फुट दूर होगा, ठीक है।
हम्म बीस फुट तक रहता है।
हाँ, तो अगर इसको उसी हिसाब से देखें तो वो जो हेक्टेयर वाइज जो यील्ड है ट्रेडिशनल में हमारे पास सात से दस टन के आसपास का, पंद्रह टन के आसपास का ही यील्ड आता है।
हम्म। ओ।
तो इसमें जो है हमको ऐसा लग रहा है कि हम डेफिनेटली डबल चले जाएंगे हेक्टेयर वाइज। मान के चलो ये आपका एकड़ वाइज या हेक्टेयर वाइज, जैसे ये एक एकड़ का है, एक एकड़ में अगर हम इसको ट्रेडिशनल में रखते तो हमारे पास इस पूरे खेत में बड़ी मुश्किल से ढाई सौ से तीन सौ पेटी अगर फुल स्विंग में इसमें होता, तो अब तीन सौ पेटी का कॉस्ट अगर पेटी हमारा जो है नीचे लोअर एलिवेशन होने के नाते पच्चीस सौ रुपये का अगर बिकता है तो वो सात छः सात लाख रुपये का सेब का इसमें पिकिंग में मतलब जब ये यंग होगा प्लांट मान हाँ बढ़िया हाँ और ये जो है पिकिंग में अगर हमारे को तीन हज़ार डब्बा दे देता है तो ऑन एन एवरेज आप छोड़िए आपका दो हज़ार रुपये डब्बा भी नहीं मिला आपको अगर पंद्रह सौ सोलह सौ रुपये डब्बा भी मिला है तो ये डेफिनेटली चालीस से पैंतालीस लाख रुपये का सेब एक ही खेत में आपको मिलेगा।
हाँ जो भी पकड़े। हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। बढ़िया, दस साल बाद।
ऐसा हमारा इकोनॉमिक्स है ऐसा ऐसा मानना है। जो फॉरनर भी बोल रहे हैं जो हमको लग भी रहा है इस साल हमको दिखा इतने छोटे से ब्लॉक में हमारे पास 200 डब्बे हुए और नेक्स्ट ईयर हमारी एक्सपेक्टेड है कि हम 800 से हज़ार के बीच में लेंगे। अगर हम वहाँ पहुँच गए तो इट मीन्स कि we are achieving our target. उससे अगले साल जहाँ तक चौबीस और पच्चीस का साल है तो उसमें जो है हम और पंद्रह सोलह सौ पे जाएंगे और पच्चीस में जो हम डेफिनेटली चौबीस पच्चीस सौ डब्बे पे चल जाएंगे। अगर हम वहाँ पच्चीस सौ डब्बे के आसपास चले गए तो ये मान के चलिए कि हम जो है अपना जो टारगेटेड है उसको हम अचीव कर रहे हैं, जो हमारा टारगेटेड और हमारा जो मानना है कि भी हमको इतना सेब मिलेगा वो मिल जाएगा।
हम्म।
और ऐसा लग रहा है कि हम जो है उस टारगेट के आसपास सेवेंटी एटी नाइन्टी परसेंट उस टारगेट को अचीव कर लेंगे।
एक बात यह भी है कि ट्रेडिशनल में आपको आठ नौ साल लगेगा पीक माल निकालने में और इसमें आपको तीन साल ही लगेगा।
जी जी जी। हाँ ये हमारा फोर इयर्स के अंदर हम पूरे पिकिंग में पहुंच जाएंगे, पूरे यौन में हमारा प्लांट होगा।
जी।
उसके बाद यील्ड नीचे आने के चांसेस नहीं है, हो सकता है कोई डिजीजेज वगैरह आए तो एक अलग बात है, लेकिन पंद्रह एक साल तक हमें इसमें बहुत बढ़िया फसल आएगी। पाँच साल हमारे को तैयार करने में लग गए, पंद्रह साल हम इसमें ले लेंगे।
और ट्रेडिशनल?
ट्रेडिशनल हमारा वैसे तो पचास साल भी चलता है, साठ साल भी चलता है, लेकिन अब ग्लोबल वार्मिंग की वजह से उसकी लाइफ भी थोड़ी कम हो गई है। एवरेज नहीं मान के चलिए कि पैंतीस से चालीस पैंतालीस साल तक जो है ट्रेडिशनल चलता है।
तो हमने ट्रेडिशनल फार्मिंग के बारे में थोड़ा जानकारी ली, हाई डेंसिटी के बारे में डिटेल में जानकारी ली, लेकिन सबसे अहम बात जो होती है हमारे फार्मर्स को वो है पैसों की।
जी।
तो इसका इकोनॉमिक्स क्या है?
शुरुआती दौर पे अगर तो हम इसको इस तरह से देखें कि अगर हमने इंपोर्ट ही करना है तब तो ये बहुत महंगा है। अगर ये क्या हो सकता है कि आप रूट स्टॉक अपने इंडिया के अंदर भी क्या हम भी लोग तैयार करते हैं, बहुत सारे हमने तो नहीं तैयार किया हुआ, लेकिन जितने हाई डेंसिटी लगा रखा उन्होंने यहीं पे रूट स्टॉक तैयार कर दिया है, यहीं पे उस पर ग्राफ्टिंग हो रही है, वैरायटीज़ आ चुकी है आपकी, और यहीं से आने वाले दो तीन सालों में ये इंडिया के अंदर ही अवेलेबल हो जाएगा हमारे हिमाचल प्रदेश के अंदर। लेकिन अगर अभी आप इंपोर्ट पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, जो इंपोर्टेड अगर प्लांट लगाना है वो महंगा पड़ता है, क्योंकि इसकी जो इनिशियल जो इंस्टॉलेशन कॉस्ट है वो बहुत महंगी है। एक तो सात सौ रुपये का प्लांट आता है, फिर जो है दो सौ तीन सौ के आसपास इसमें लगाने का खर्चा भी आ जाता है। फिर सेकेंडली जो ट्रेलिस है ये भी लगभग लगभग पाँच सौ के आसपास पर प्लांट खर्चा पड़ जाता है। तो एवरेजन मेरे को ऐसा लगता है कि इस हिसाब से जिस हिसाब से हमारी इन्फ्लेशन रेट बढ़ रहा है तो ये अठारह सौ से दो हज़ार के आसपास एक प्लांट पड़ जाता है। फिर डिपेंड करता है कि आपकी मोर्टेलिटी रेट कितनी है। कई बार क्या होता है कि अगर तो आप एटी नाइन्टी रहते हैं तब कोई बात नहीं, कई कई लोगों का फिफ्टी फिफ्टी उठ जाता है तो फिर वो खर्चा और भी ज़्यादा बढ़ जाता है।
ओ अरे बाप रे।
और गवर्नमेंट को भी इस पर सोचना चाहिए कि वो यहीं पर इन रूट स्टॉक को तैयार करे और नर्सरी अपनी हमारे यहाँ यूनिवर्सिटीज़ है वहाँ तैयार हो और फिर फार्मर्स को डिस्ट्रीब्यूट करे, तो वो जो है फिर कॉस्ट ऑफ जो इसकी इंस्टॉलेशन कॉस्ट है वो हज़ार बारह सौ के आसपास रहेगी। काम भी करना
ओवरऑल आपको एक एकड़ में कितना खर्चा हुआ यहाँ पे?
बाईस तेईस चौबीस लाख के आसपास का खर्चा है, है हाँ चौबीस पच्चीस पच्चीस एक लाख रुपए में।
एक एकड़ का खर्चा हो गया। और प्रॉफिट की बात अगर देखा जाए तो?
हाँ प्रॉफिट का अगर आप देखें तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप एक समय में, क्योंकि इसमें तो फेजेज में लगा, फेज मैनर में लगा, थ्री हंड्रेड पहली बार, थ्री हंड्रेड बाद में, थ्री हंड्रेड और फाइव हंड्रेड और। अगर आप एक भी ही समय में लगाते हैं तो चौथी साल जो है आपका जो लगा हुआ पैसा है, अगर आपकी अच्छी ट्रेनिंग है, अच्छी प्रोनिंग है, अच्छी मेहनत है, तो चौथे पाँचवें साल आपका जो लगा हुआ पैसा है विद इंटरेस्ट वापस आ जाता है।
हम्म। और दूसरे तीसरे साल भी आएगा आपका वो खर्चा आप कर सकते हैं।
हाँ, वो आपका थोड़ा सा इसी में खर्च हो जाएगा, लेकिन आफ्टर फाइव ईयर जो है आपका सारा पैसा वापस आ जाएगा और उस पाँच साल के बाद की जो इनकम है वो आपकी अपनी नेट इनकम हो जाएगी।
हाँ।
तो ऐसा नहीं है कि भी ये घाटे का सौदा है। शुरू में लगता है कि बहुत महंगा है ये।
इंटरक्रॉपिंग भी आप करते हैं ना बीच में?
हाँ, इंटरक्रॉपिंग तो हमने इसमें करा था, बीन था, बीन था हमारा, इसमें पचास बोरी बीन निकला है।
बीन लगाया था। अच्छा।
हमने तो ये कमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू से तो नहीं लगाया था।
हम्म।
हमारा ऐसा मानना था कि जो फली वाली जो फसलें होती है उससे जो है नाइट्रोजन तैयार होता है इसमें नेचुरली।
सही कहा, नाइट्रोजन फिक्सेशन करती है।
हाँ, जो हाँ नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है, इसकी जड़ों के अंदर एक छोटी छोटी रूट्स आती है, उस पॉइंट ऑफ व्यू से हमने बीन लगाई थी।
हम्म।
लेकिन इसने हमारे को जो है इसमें कम से कम सत्तर अस्सी हज़ार की बीन हमारी हुई है। जो हमारा खर्चा था लेबर का वो मोर ओवर बीन से भी निकला है।
सबसे अहम ये बात है कि एक मार्केट का सिनेरियो इंडिया का क्या है और ये apple में फ्यूचर स्कोप क्या है और बाय प्रोडक्ट हम इसका क्या क्या कर सकते हैं।
देखिए, निश्चित तौर पे हम यील्ड भी बढ़ा देंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। ये ऐसा ऐसी नई नई साइंस आई है, हम एक्सपेक्टेड है, हम मतलब ऑप्टिमिस्टिक है कि गवर्नमेंट भी जो है इस क्षेत्र में कुछ ना कुछ करेगी हमारी।
हम्म हम्म।
तो लेकिन जब हमारे पास यील्ड हो जाएगा तो उसके बाद उसको मार्केटिंग जो है एक नई समस्या पैदा हो जाएगी। कारण ये है कि जब से हमने 91 92 में general agreement trade and tariff को साइन किया है, जब से डब्ल्यूटीओ आया है, तब से आप आने जाने पे किसी पे बैन नहीं लगा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
ये तो अभी हमारा जो है रुपी जो है थोड़ा डाउन चला हुआ है डॉलर की निस्बत, तो इसीलिए थोड़ा बाहर का सेब जो है महंगा पड़ रहा है।
हम्म। ओ।
तो इसके लिए हमारे यहाँ जो सेमी प्रोडक्ट्स का होना बहुत ज़रूरी है। जैसे हमारा apple विनेगर है, apple साइडर है, apple जो है चिप्स है, अच्छा apple जो है अब आटा आ रहा है, है ना, जो है फ्लोर तैयार हो रहा है apple का, वो काफ़ी यहाँ एक दो यूनिट लगे भी हैं हमारे एरियाज़ के अंदर।
हम्म। जाम। ओ। हम्म। बहुत बढ़िया।
तो गवर्नमेंट को जो है क्रशिंग यूनिट्स बहुत ज़्यादा लगाने पड़ेंगे, सेमी प्रोडक्ट तैयार करने पड़ेंगे, ताकि जो हमारा मार्केट के अंदर जो ये एक क्लास का एक क्लास का जो सेब है यही जाए, और जो हमारा कर्ल फ्रूट है, जो थोड़ा छोटा फ्रूट होता है और जिसमें थोड़ा कलर अच्छा नहीं है, वो सीधा क्रशिंग प्रोसेसिंग में जाए, प्रोसेसिंग यूनिट लगे, उससे जो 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 चीज़ भी तैयार हो सकती है वो तैयार होकर सेमी प्रोडक्ट बन के जो है मार्केट के अंदर जाए, तो तभी जो है किसान सेफ हो पाएगा।
हम्म। छोटा वाला हाँ। प्रोसेसिंग में जाए।
अन्यथा अगर नहीं हमारे पास कर्ल फ्रूट के लिए रहा तो वो मार्केट में आएगा, मार्केट स्लैश हो जाएगी, और सेकेंडली जो है फ़ॉरेन के साथ के साथ हमारे को कम्पीट करना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि अगर फ़ॉरेन के साथ कम्पीट करना है तो हमारे को क्वालिटी apple ही तैयार करना पड़ेगा, क्योंकि उनकी साइंस हमसे ज़्यादा डेवलप है, वो ज़्यादा क्या नाम मैकेनाइज्ड है, हम उतने है नहीं है, तो इसीलिए हमको ये करना बहुत ज़रूरी है।
फ्यूचर स्कोप क्या हो सकता है apple का?
फ्यूचर स्कोप अगर इस खेती पे जाएँ तो मुझे ऐसा लगता है अभी तक तो काफ़ी अच्छा है। अब अगर वर्ल्ड के अंदर इतना यील्ड हो गया कि भी उसको बेचना मुश्किल हो जाएगा, दैट इज़ अनदर थिंग.
<laughs> वो तो है।
पर लेकिन अभी तक का जो हमारा पिछले 20, 25, 30, 35 साल का एक्सपीरियंस है, तो हमारी इकॉनमी को जो हिमाचल प्रदेश की आर्थिकी है लगभग लगभग पचपन सौ मतलब पाँच हज़ार साढ़े पाँच हज़ार करोड़ की आर्थिकी हमारा जो जीडीपी है हिमाचल प्रदेश का वो इस खेती से सेब से आता है।
हाँ। हम्म।
तो अभी जब हमारा जो है आ, सारी इकॉनमी नीचे आई थी माइनस में, तो हिमाचल प्रदेश का जीडीपी जो है प्लस तीन परसेंट में था और वो सेब की वजह से था।
वो गजब।
सेब जो है हिमाचल का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, हमारी आर्थिकी जो है इसी के साथ जुड़ी है और इसके साथ साथ इसने इतना रोज़गार दे रखा है, कोई ट्रांसपोर्टर को रोज़गार दे रखा है, ट्रेडर को दे रखा है, बायर्स को दे रखा है, सेलर्स को दे रखा है, कॉरोगेटर्स को दे रखा है जो पेटियां यहाँ बेचता है बाहर से।
गजब सब।
तो बड़े भारी इनडायरेक्ट और डायरेक्ट रूप से सेब के साथ बहुत सारे लोग जुड़े और ये रोज़गार का बहुत बढ़िया साधन है। मेरा सबमिशन सरकारों से खासतौर पर यही रहेगा, क्योंकि we are living in a welfare state और ये गवर्नमेंट की जिम्मेवारी बन जाती है कि किसानों के हितों की रक्षा की जाए, पूरे वर्ल्ड के अंदर जो है उनको अनुदान देकर और जो है सब्सिडी देकर पूरे वर्ल्ड के हाँ हाँ किसान की मदद करनी पड़ेगी, क्योंकि किसान के खेती में और जो खासतौर पर सेब की खेती में इतना रोज़गार है, जो हमारा युवा है सारा इसी में इन्वॉल्व है, ज़्यादा नशे की तरफ नहीं।
जितना हो सके हेल्प करनी चाहिए। हम्म
अगर वो युवा सारा बेरोज़गार हो जाएगा, शहर की तरफ जाएगा, तो बेरोज़गारी की रेट ऊपर बढ़ेगी और वो गवर्नमेंट के लिए प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योस हो जाएगा।
हंड्रेड परसेंट।
ऐसा मेरा मानना है।
आखिरी एक सवाल है, मतलब सवाल क्या, एक आपको कुछ टिप्स देना है हमारे फार्मर्स को जो भी Apple Farming करते हैं, तो थोड़ा सा टिप्स कुछ दे दीजिए जो कि अहम आपको लग रही है कि Apple Farming ये ज़रूरी है।
हाँ, Apple Farming का मेन जो टिप्स है कि इसमें प्रेजेंस, प्रेजेंस खासतौर पर इस खेती में जो आपका हाई डेंसिटी प्लांटेशन वाली जो खेती है, इसमें फार्मर को प्रेजेंस देनी पड़ेगी खुद की। भले उसके पास लेबर है, जब भले वो बड़ा फार्मर है, वो लेबर से काम करा रहा है, वो हाई डिग्निटी का मान के चलो आप, लेकिन उसको खुद में इसमें इन्वॉल्व होना पड़ेगा, तभी जाके इस खेती में कामयाब हो पाएंगे।
हम्म। हम्म।
और सेकेंडली टिप्स ये है कि हो सकता है इस खेती में जाने से पहले किसान सोचेगा पता नहीं रिस्क भी तो रहता ही है, पता नहीं क्या रहेगा।
हम्म।
तो मेरा ऐसा मानना कि छोटे लेवल पर इसको ज़रूर किसान शुरू करे, पचास सौ पौधे से शुरू करे और एक अपना एक्सपीरियंस ले, क्योंकि वो आपका अपना एक्सपीरियंस होगा ना, तब आप उस एक्सपीरियंस के हिसाब से उस काम को करोगे।
हम्म।
और ऐसा मानना है कि जब उसके पास अपना एक्सपीरियंस आएगा, डेफिनेटली उसका जो है एंथुजियाज्म जो है बूस्टअप होगा और उसकी क्यूरियोसिटी फिर ज़्यादा जनेगी। तो इसलिए इसको खुद करना बहुत ज़रूरी है।
फाइनली बहुत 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 धन्यवाद आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का, आप इतनी दूर से यहाँ आए और एक बार फिर से देवभूमि हिमाचल प्रदेश में आपका जो है तहे दिल से आपका हार्दिक अभिनंदन और स्वागत है। और आगे भी हमारी तरफ से बेस्ट विशेज़ आपके लिए। आप बहुत बड़े यूट्यूबर हैं, आप किसानों की हर समस्याओं को आप इस आ, मंच के माध्यम से उठाते रहते हैं, चाहे वो नॉर्थ का किसान है, साउथ का है, सेंट्रल इंडिया का है। अब आप इतने रिमोट एरियाज के अंदर पहाड़ों में भी पहुंच गए हैं, तो इस बात के लिए हम आपको जो है बधाई देंगे और आप इसी तरह से किसानों को मुद्दों को उठाते रहें और जो नॉलेज है इसको शेयर करते रहें, क्योंकि हमारा मानना ऐसा है कि अगर एक दूसरे के साथ शेयर किया जाएगा तब इस ब्रह्मांड के अंदर, इस धरती के अंदर रह के हमारी जो है इंसान जीवन की सार्थकता तभी होगी जब हम सब एक दूसरे को बताएंगे।
हम्म। ज़रूर पक्का। हाँ ये बात है, शेयर करेंगे।
अन्यथा जो है आप अपने तक नॉलेज रखोगे तो उसका कोई जी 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 डेफिनेटली डेफिनेटली thank you.
हाँ मैं तो हमेशा ये कहता हूँ नॉलेज शेयरिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा मैं कहता रहता हूँ। दोस्तों अब अब जो है मैं कुछ नहीं बोलूँगा, इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।